तो ना ही अब आप किसी को मैसेज कर पाएंगे, ना ही आप किसी को वॉइस कॉल कर पाएंगे, ना ही आप किसी को वीडियो कॉल कर पाएंगे और ना ही आप अपनी कॉन्टैक्ट की जो लिस्ट है उसको देख पाएंगे व्हाट्सएप पर। जी हाँ, अगर आप ये प्राइवेसी पॉलिसी एक्सेप्ट नहीं करोगे तो अगर आपने अभी तक एग्री नहीं किया है तो ऐसा कुछ हो सकता है आगे जाके आपके साथ, आपके व्हाट्सएप ऐप के साथ, अकाउंट के साथ। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि पहले व्हाट्सएप की प्राइवेसी पॉलिसी का जो मैसेज आया करता था आपके पास, उसमें लिखा था कि हम कुछ डेटा शेयर करना चाहते हैं बाकी ऐप्स के साथ, तो वो अगर आपने एग्री किया था तो, तो आप उस सारे Features आप यूज़ कर पाओगे, सारे जितने भी आप हर तरह का फीचर आप व्हाट्सएप पे यूज़ कर पाएंगे। लेकिन अगर आपने उसे डिसएग्री किया था तो वो आपके पास मैसेज आते रहेगा, आपके पास पॉपअप मैसेज उसका आता रहेगा कि आप एक्सेप्ट करिए, एक्सेप्ट करिए, वरना आपका अकाउंट डिलीट हो जाएगा। और उसकी डेट भी बताई थी कि आप फिफ्टींथ मई तक इसको कर पाएंगे। जब तक आप, अगर आप एक्सेप्ट नहीं करेंगे इसको फिफ्टींथ मई तक तो आपका अकाउंट डिलीट हो जाएगा। पहले ऐसा बोला था, है ना, अब नहीं है ऐसा। अब जो फिफ्टीन जो डेट है वो ख़त्म हो चुकी है और जो अकाउंट है आपका वो भी डिलीट नहीं होगा। अगर आप एग्री करें या ना करें आपका अकाउंट डिलीट होगा ही नहीं, ठीक है। डिसएग्री किया है आपने, आपका अकाउंट डिलीट नहीं होगा, लेकिन कुछ लिमिटेशंस आ जाएंगी आपके अकाउंट में कुछ हफ्तों बाद। ऐसा व्हाट्सअप ने कहा है कि कुछ हफ्तों बाद आप कुछ Features व्हाट्सअप के यूज़ नहीं कर पाएंगे। क्या क्या वो Features हैं मैं आपको यहाँ पे बताता हूँ जो आप नहीं कर पाओगे। तो सबसे पहले तो आप अपनी चैट को, आपकी जो चैट है वो डिलीट नहीं हो रही है, ना ही आपका अकाउंट डिलीट होगा फिफ्टींथ मई के बाद। अब जो Features हैं वो ये हैं कि ना ही आप व्हाट्सअप पर किसी को मैसेज कर पाओगे, समझ रहे हो, मतलब आप उसकी चैट खोलकर उसे मैसेज नहीं कर पाएंगे। जी हाँ, अब आप जब आप व्हाट्सअप खोलेंगे, उसकी चैट खोलेंगे तो आपके पास प्राइवेसी पॉलिसी का मैसेज आ जाएगा कि एक्सेप्ट करें, आप मना कर दोगे तो आप उसकी चैट नहीं खोल पाओगे और ना ही आप उसे कॉल कर पाओगे, ना ही उसे वीडियो कॉल कर पाओगे। लेकिन अगर वो आपको मैसेज कर रहा है और जो दूसरी साइड जो लड़का है, जो भी बंदा है उधर, उसने एग्री कर रखा है और आपको वो मैसेज कर रहा है तो आप उसके मैसेज का जवाब दे पाओगे। वो कैसे? आपके पास नोटिफिकेशन आएगा ऊपर की साइड, उस नोटिफिकेशन को आप देख सकते हो, उसमें भी आप उसका मैसेज पढ़ सकते हैं और वहाँ से रिप्लाई भी कर सकते हैं, बस, ठीक है। ऊपर से कॉल आएगी, कॉल आई, किसी ने व्हाट्सअप कॉल करी तो आप उसे एक्सेप्ट कर सकते हैं और कट गई कॉल अगर तो आप कॉल बैक भी कर सकते हैं। सिर्फ ये नोटिफिकेशन से ही हो पाएगा। ऊपर की साइड वीडियो कॉल आई तो वीडियो कॉल आप उठा सकते हैं और कॉल बैक भी कर सकते हैं, ये आप कर पाएंगे। और बाकी Features बहुत सारे जो आप नहीं कर पाओगे वो ये हैं कि आप ना ही अपने कॉन्टैक्ट्स को मैनेज कर पाओगे, ना ही पूरी लिस्ट देख पाओगे व्हाट्सअप पर, ना ही ब्रॉडकास्ट लिस्ट बना पाएंगे और ना ही व्हाट्सअप पे स्टेटस लगा पाएंगे, ना ही किसी को मैसेज कर पाएंगे, मतलब किसी को मीडिया शेयर करना है वो भी नहीं कर पाएंगे, किसी को मेंशन करना चाहते हैं किसी ग्रुप में या फिर रिप्लाई करना चाहते हैं किसी भी किसी और टेक्स्ट का, वो सब नहीं कर पाएंगे क्योंकि वो सब होगा ही नहीं, आप चैट ही नहीं ओपन कर पाएंगे। अगर आप किसी ग्रुप में हैं पहले से तो आप उस ग्रुप में रहेंगे, और अगर आपने जो प्राइवेसी ऑन कर रखी है कि मुझे कोई भी ऐड नहीं कर सकता ग्रुप के अंदर, तो वो भी आप नहीं कर पाओगे, मतलब आप किसी ग्रुप में ऐड नहीं हो पाओगे। लेकिन अगर उसे ऑफ कर रखा है आपने कि आपको कोई भी ऐड कर सकता है ग्रुप में, तो आप ऐड हो जाओगे किसी भी ग्रुप में, ठीक है। लेकिन ग्रुप मैसेजेस में किसी को मेंशन नहीं कर सकते, ना ही किसी का रिप्लाई दे सकते, ना ही कोई मीडिया शेयर कर सकते, ना ही कोई स्टिकर, ना ही कोई वॉइस मैसेजेस आप भेज सकते हैं। चैट हिस्ट्री का बैकअप भी नहीं बना सकते और चैट हिस्ट्री को एक्सपोर्ट भी नहीं कर पाएंगे। कुछ हफ्तों बाद व्हाट्सअप ने ऐसा बोला है कि कुछ हफ्तों बाद आप ना ही व्हाट्सअप के मैसेजेस रिसीव कर पाओगे, ना ही कॉल रिसीव कर पाओगे, कुछ भी नहीं कर पाओगे, क्योंकि सारा सर्विस जो होगी वो आपकी डिसेबल हो जाएगी। वो इसलिए क्योंकि आपने जो है प्राइवेसी पॉलिसी एक्सेप्ट नहीं करी अभी तक। ये सब व्हाट्सअप ने कहा है भाई, सुन रहे हो ना। और जब ये चीज़ें ही नहीं होंगी तो आपका व्हाट्सअप बेकार होने लगेगा, क्या क्या फ़ायदा अब इस व्हाट्सअप का, तो आप अपना व्हाट्सअप को यूज़ ही नहीं करेंगे, ठीक है। अगर आपने व्हाट्सअप डिलीट कर दिया, आप नहीं यूज़ करेंगे, तो आपका हो सकता है आपका अकाउंट भी डिलीट हो जाए। वो कैसे? क्योंकि पहले से एक प्राइवेसी पॉलिसी है व्हाट्सअप की जिसमें कहा गया है कि अगर आपका अकाउंट 120 डेज़ तक इनएक्टिव रहेगा, आपका अकाउंट नहीं यूज़ होगा 120 डेज़ तक, तो आपका अकाउंट डिलीट कर दिया जाएगा, आपकी सारी चीज़ें डिलीट कर दी जाएंगी व्हाट्सअप में से। ऐसी प्राइवेसी पॉलिसी पहले से ही है जो हमने एक्सेप्ट कर रखी है। लेकिन यहाँ पे एक ऑप्शन आपको मिलता है कि जैसे कि अगर आप नहीं चाहते उसको एग्री करना, तो आप अपनी चैट को एक्सपोर्ट कर सकते हैं। आपकी जो करंट चैट है, मीडिया है, मैसेजेस हैं, वो सब आप एक्सपोर्ट कर सकते हैं, अपने मोबाइल में सेव कर सकते हैं, ठीक है। और उसके बाद आप व्हाट्सअप डिलीट मार दें चाहें तो, अगर आप उन्हें नहीं एग्री करना चाहते हैं तो ये आप कर सकते हैं, वरना फिर आप एक्सेप्ट करिए अगर आपको सारे Features यूज़ करने हैं। तो यही चीज़ व्हाट्सअप ने बताई है आपको कि अगर आप अब से यूज़ करना चाहते हैं तो यूज़ करिए, इस तरह से आप यूज़ कर पाएंगे, आपका अकाउंट डिलीट नहीं होगा, लेकिन आपको ये Features नहीं मिल पाएंगे आगे जाकर, और हो सकता है आगे जाकर कोई और भी नया प्राइवेसी पॉलिसी आ जाए। तो यही था इस वीडियो में। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, comment करिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you for watching this video, bye.